हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आपका फिर से एक नए वीडियो में। दोस्तों आज का हमारा टॉपिक है What is computer, computer क्या है। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कंप्यूटर क्या है, कंप्यूटर की परिभाषा एवं कंप्यूटर कितने प्रकार के होते हैं, एनालाॅग कम्प्यूटर किसे कहते हैं, डिजिटल कम्प्यूटर क्या है, हाइब्रिड कम्प्यूटर क्या है, या कंप्यूटर के जनक कौन हैं, कंप्यूटर की विशेषताएं क्या है, या कंप्यूटर की कितनी पीढ़ियां होती हैं, या कंप्यूटर का उपयोग कहां-कहां पर होता है। इन सभी टॉपिक के बारे में हम डिटेल से जानने वाले हैं। तो दोस्तों वीडियो को शुरू करने से पहले आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आप लोग चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें। तो चलिए फ्रेंड, हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। What is computer, computer क्या है? कंप्यूटर शब्द की उत्पत्ति लैटिन भाषा के कंप्यूट शब्द से हुई है, जिसका अर्थ होता है गणना करना। कंप्यूटर एक ऐसा इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है जो यूजर यानी हमारे द्वारा दिए गए इंस्ट्रक्शन को इनपुट के रूप में ग्रहण करता है और कुछ प्रोसेसिंग के पश्चात हमें एक अर्थपूर्ण परिणाम देता है। यानी कि दोस्तों कंप्यूटर एक ऐसा इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है जो हमारे द्वारा दिए गए निर्देशों यानी इंस्ट्रक्शन को इनपुट के रूप में एक्सेप्ट करता है और कुछ प्रोसेसिंग के पश्चात हमें आउटपुट के रूप में रिजल्ट को देता है। दोस्तों कंप्यूटर को हिंदी में संगणक के नाम से भी जाना जाता है। कंप्यूटर का शाब्दिक अर्थ होता है गणना करना या गणना करने वाला। वहीं दोस्तों अगर हम प्रथम गणना यंत्र की बात करें तो अबेकस प्रथम गणना यंत्र है और चार्ल्स बेबेज को कंप्यूटर का जनक कहा जाता है। कंप्यूटर की परिभाषा। कंप्यूटर एक ऐसा इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है जो डाटा एवं निर्देशों को इनपुट के रूप में एक्सेप्ट करता है और प्रोसेसिंग के बाद रिजल्ट को आउटपुट के रूप में प्रदान करता है। अतः हम कह सकते हैं कि कंप्यूटर एक ऐसी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है जो डाटा एवं निर्देशों को इनपुट के रूप में एक्सेप्ट करता है और एक स्टेप बाय स्टेप प्रोसेसिंग के बाद रिजल्ट को आउटपुट के रूप में प्रदान करता है। कंप्यूटर हमारी आवश्यकता के अनुसार डाटा एवं इंस्ट्रक्शन को एक्सेप्ट, स्टोर एवं उसे मैनिपुलेट करता है।
कंप्यूटर एक ऐसा इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है जो गणितीय एवं तार्किक दोनों प्रकार की गणनाओं को कर सकता है। यानी कि फ्रेंड, कंप्यूटर एक ऐसा इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है जो अर्थमेटिकल एवं लॉजिकल दोनों प्रकार के गणनाओं को कर सकता है। कंप्यूटर दो चीज़ों से मिलकर बना होता है। पहला है आपका सॉफ्टवेयर, दूसरा है हार्डवेयर। आगे दोस्तों हम कंप्यूटर के टाइप्स को देखने वाले हैं कि कंप्यूटर कितने प्रकार के होते हैं। Type of computer, कंप्यूटर के प्रकार। दोस्तों कंप्यूटर सामान्यतः तीन प्रकार के होते हैं, जिसमें से पहला है आपका एनालाॅग कम्प्यूटर, दूसरा है आपका डिजिटल कम्प्यूटर, तीसरा है आपका हाइब्रिड कम्प्यूटर। दोस्तों डिजिटल कम्प्यूटर चार प्रकार के होते हैं, जिसमें से पहला है आपका मिनि कम्प्यूटर, दूसरा है आपका माइक्रो कम्प्यूटर एवं तीसरा है आपका मेनफ्रेम कम्प्यूटर और चौथा है आपका सुपर कम्प्यूटर। दोस्तों इस चार्ट के माध्यम से आपको समझ में आ गया होगा कि कंप्यूटर कितने प्रकार के होते हैं। एक बार फिर से आपको बता दें, कार्य पद्धति एवं अनुप्रयोगों के आधार पर कंप्यूटर को तीन भागों में बांटा गया है। पहला है आपका एनालाॅग कम्प्यूटर, दूसरा है आपका डिजिटल कम्प्यूटर एवं तीसरा है आपका हाइब्रिड कम्प्यूटर। आकार के आधार पर डिजिटल कम्प्यूटर को चार भागों में बांटा गया है, जिसमें से पहला है आपका माइक्रो कंप्यूटर, दूसरा है आपका मिनि कंप्यूटर एवं तीसरा है आपका मेन फ्रेम कंप्यूटर और चौथा है आपका सुपर कंप्यूटर। उम्मीद करता हूं दोस्तों यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा। चलिए आगे हम इन सब के बारे में एक एक करके जानते हैं। पहला है आपका एनालाॅग कम्प्यूटर। एनालाॅग कम्प्यूटर का उपयोग अधिकतर चिकित्सा एवं विज्ञान के क्षेत्र में किया जाता है। एनालाॅग कम्प्यूटर डाटा या सिग्नल को इनपुट के रूप में ग्रहण करते हैं और एनालाॅग डाटा को प्रोसेस करके आउटपुट भी एनालॉग में ही देते हैं। दोस्तों एनालाॅग कम्प्यूटर का उपयोग भौतिक मात्राओं जैसे ताप, दाब, दूरी, लंबाई, ऊंचाई आदि को मापने के लिए किया जाता है। एनालाॅग कम्प्यूटर सिग्नल पर आधारित होते हैं। एनालाॅग कम्प्यूटर निरंतर सिग्नल देते रहते हैं। दोस्तों अगर हम एनालाॅग कम्प्यूटर के एग्जाम्पल की बात करें तो आपका स्पीडोमीटर और थर्मामीटर एवं भूकंप मापी यंत्र, ये सभी आपके एनालॉग कंप्यूटर के उदाहरण हैं। दूसरा है आपका डिजिटल कंप्यूटर।
वर्तमान समय में अधिकतर डिजिटल कंप्यूटर ही प्रयोग किए जा रहे हैं। Digital computer binary number system पर आधारित होते हैं। वर्तमान समय में हम जिन कंप्यूटर का उपयोग करते हैं ये सभी डिजिटल कंप्यूटर के अंतर्गत आते हैं। Digital computer binary number system zero one पर आधारित होते हैं। डिजिटल कंप्यूटर का उपयोग अधिकतर अर्थमेटिक ऑपरेशन को परफॉर्म करने के लिए किया जाता है। यानी कि दोस्तों, डिजिटल कंप्यूटर का उपयोग अधिकतर अर्थमेटिक ऑपरेशन जैसे जोड़ना, घटाना, गुणा, भाग आदि के लिए हम करते हैं। वर्तमान समय में डिजिटल कंप्यूटर का उपयोग व्यापक रूप से किया जा रहा है। डिजिटल कंप्यूटर माइक्रो प्रोसेसर तकनीक पर आधारित होते हैं। एग्जाम्पल, डेस्कटॉप कंप्यूटर, लैपटॉप, ये डिजिटल कंप्यूटर के उदाहरण हैं। दोस्तों, डिजिटल कंप्यूटर को चार भागों में विभाजित किया गया है, जिसमें से पहला है आपका माइक्रो कंप्यूटर, दूसरा है आपका मिनि कंप्यूटर, तीसरा है मेन फ्रेम कंप्यूटर और चौथा है आपका सुपर कंप्यूटर। तो चलिए एक एक करके हम इन सब के बारे में जानते हैं। पहला है आपका माइक्रो कंप्यूटर। माइक्रो कंप्यूटर का प्रोसेसर बहुत छोटा होता है। माइक्रो कंप्यूटर के सीपीयू में एक माइक्रो प्रोसेसर का उपयोग किया जाता है। माइक्रो कंप्यूटर एक सिंगल यूज़र कंप्यूटर होता है, यानी कि दोस्तों माइक्रो कंप्यूटर पर एक बार में केवल एक ही यूज़र कार्य कर सकता है। माइक्रो कंप्यूटर को पर्सनल कंप्यूटर के नाम से भी जाना जाता है। माइक्रो कंप्यूटर का उपयोग घरों एवं छोटे व्यवसाय या पर्सनल कार्यों के लिए किया जाता है, इसलिए इसे पर्सनल कंप्यूटर या पीसी कहते हैं। Example, desktop computer, laptop, palmtop, tablet, ये सभी आपके माइक्रो कंप्यूटर के उदाहरण हैं। दूसरा है आपका मिनि कंप्यूटर। मिनि कंप्यूटर एक मल्टी यूजर कंप्यूटर होता है जो अधिकतर बड़ी कंपनियों एवं सरकारी ऑफिस में सर्वर कंप्यूटर के कार्य के लिए प्रयोग किया जाता है। इस कंप्यूटर पर एक साथ कई यूजर कार्य कर सकते हैं। इसकी कार्य क्षमता माइक्रो कंप्यूटर से अधिक होती है। यानी कि दोस्तों मिनि कंप्यूटर एक मल्टी यूजर कंप्यूटर होता है, यानी कि इस पर एक बार में एक से अधिक यूजर कार्य कर सकते हैं। इसकी जो गति होती है वो माइक्रो कंप्यूटर से अधिक होती है।
तीसरा है आपका mainframe computer. Mainframe computer mini computer और माइक्रो कंप्यूटर से बड़ा होता है। यह कंप्यूटर सर्वर के रूप में कार्य करता है। मेन फ्रेम कंप्यूटर का उपयोग बड़ी कंपनियों में डेटाबेस रखने के लिए किया जाता है। इसकी कार्य क्षमता मिनी कंप्यूटर से अधिक होती है। मेन फ्रेम कंप्यूटर पर हजारों यूजर एक साथ कार्य कर सकते हैं। अगला है आपका सुपर कंप्यूटर। सुपर कंप्यूटर अन्य कंप्यूटरों की तुलना में सबसे बड़े और तेज होते हैं। सुपर कंप्यूटर आकार में काफ़ी बड़े होते हैं। इनका आकार लगभग एक कमरे के आकार के बराबर होता है। इसका उपयोग वैज्ञानिक अनुसंधान एवं इंजीनियरिंग कार्यों के लिए किया जाता है। वर्तमान समय में सुपर कंप्यूटर सबसे बड़ा एवं सबसे तेज और सबसे महंगा कंप्यूटर है। दोस्तों, अगर हम सबसे पहले सुपर कंप्यूटर की बात करें तो पहला सुपर कंप्यूटर क्रे वन है एवं भारत का पहला सुपर कंप्यूटर परम दस हजार है। सुपर कंप्यूटर सबसे तेज कंप्यूटर होता है। दोस्तों, एनालाग और डिजिटल कंप्यूटर के बाद तीसरा आता है आपका hybrid computer. Hybrid computer hybrid computer analog और डिजिटल दोनों प्रकार के कंप्यूटरों से मिलकर बना होता है। हाइब्रिड कंप्यूटर का उपयोग वहाँ पर किया जाता है जहाँ पर एनालाग और डिजिटल दोनों प्रकार की गणनाएँ करनी हों। यानी कि दोस्तों, हाइब्रिड कंप्यूटर में एनालाग और डिजिटल दोनों प्रकार के कंप्यूटरों के गुण पाए जाते हैं। हाइब्रिड कंप्यूटर का उपयोग वहाँ पर किया जाता है जहाँ हमें एनालाग और डिजिटल दोनों प्रकार की गणनाओं को एक साथ करना हो। हाइब्रिड कंप्यूटर बाइनरी नंबर एवं एनालाग सिग्नल दोनों को समझ सकता है। चिकित्सा के क्षेत्र में हाइब्रिड कंप्यूटर का सर्वाधिक उपयोग होता है, जैसे आईसीयू, ईसीजी और आपके डायलिसिस मशीनों में हाइब्रिड कंप्यूटर का उपयोग किया जाता है। इसके बाद जो आपके न्यू जनरेशन की फोर व्हीलर गाड़ियाँ जैसे कार वगैरह हैं, इसके डैशबोर्ड में भी हाइब्रिड कंप्यूटर का उपयोग किया जाता है। दोस्तों, उम्मीद करता हूँ यहाँ तक आप सभी को समझ में आ गया होगा। अगला टॉपिक है हमारा generation of computer. Generation of computer, computer की पीढ़ियाँ। कंप्यूटर जनरेशन को पांच भागों में विभाजित किया गया है। तो चलिए दोस्तों, एक एक करके हम कंप्यूटर के इन पांचों जनरेशन के बारे में देखते हैं। पहला है आपका प्रथम पीढ़ी यानी फर्स्ट जनरेशन। प्रथम पीढ़ी के कंप्यूटर का विकास लगभग 1945 से 1955 के आसपास हुआ।
प्रथम पीढ़ी के कंप्यूटरों में वैक्यूम ट्यूब का उपयोग किया जाता था। प्रथम पीढ़ी के कंप्यूटर का उपयोग वैज्ञानिक स्तर के कार्यों को करने के लिए किया जाता था। प्रथम पीढ़ी के कंप्यूटरों में मशीन लेवल प्रोग्रामिंग लैंग्वेज का उपयोग किया जाता था। एग्जाम्पल आई बी एम सात सौ एक, आई बी एम छः सौ पचास, ये आपके प्रथम पीढ़ी के कंप्यूटर के उदाहरण हैं। अगला है आपका द्वितीय पीढ़ी यानी सेकंड जनरेशन। द्वितीय पीढ़ी के कंप्यूटरों का विकास लगभग 1955 से 1964 के आसपास हुआ था। द्वितीय पीढ़ी के कंप्यूटरों में ट्रांजिस्टर का उपयोग किया जाता था। इस पीढ़ी के कंप्यूटरों में असेंबली लैंग्वेज का प्रयोग किया गया था। इस पीढ़ी के कंप्यूटरों का उपयोग वैज्ञानिक एवं वाणिज्यिक एप्लीकेशनों के लिए किया गया था। यानी कि दोस्तों, जो आपके सेकंड जनरेशन के कंप्यूटर थे उसमें वैक्यूम ट्यूब के स्थान पर ट्रांजिस्टर का उपयोग किया जाने लगा, जिससे इनके आकार में थोड़ी कमी आई। इसकी गति प्रथम पीढ़ी के कंप्यूटरों की गति से ज़्यादा थी। अगला है आपका तृतीय पीढ़ी, थर्ड जनरेशन। तृतीय पीढ़ी के कंप्यूटरों का विकास लगभग 1964 से 1974 के आसपास हुआ था। इस जनरेशन के कंप्यूटर में इंटीग्रेटेड सर्किट आईसी का उपयोग किया जाता था। इस जनरेशन के कंप्यूटर का उपयोग वैज्ञानिक, वाणिज्यिक एवं इंटरैक्टिव ऑनलाइन एप्लीकेशन के लिए किया जाने लगा। इसमें हाई लेवल प्रोग्रामिंग लैंग्वेज का उपयोग किया जाने लगा, जैसे कोबोल, फोर्ट्रान, बेसिक आदि। अगला है आपका चतुर्थ पीढ़ी, फोर्थ जनरेशन। चौथी पीढ़ी के कंप्यूटरों का विकास लगभग 1975 से उन्नीस सौ नवासी के आसपास हुआ था। इस जनरेशन के कंप्यूटरों में माइक्रो प्रोसेसर का उपयोग किया जाने लगा। इस जनरेशन के कंप्यूटर पोर्टेबल होने के साथ साथ अधिक विश्वसनीय और आकार में छोटे थे। इसमें हाई लेवल प्रोग्रामिंग लैंग्वेज का उपयोग किया जाता था।
दोस्तों, चौथी पीढ़ी के कंप्यूटरों में माइक्रो प्रोसेसर का उपयोग होने लगा, जिसके कारण ये पोर्टेबल होने के साथ साथ अधिक विश्वसनीय एवं आकार में छोटे थे। इस जनरेशन के कंप्यूटरों का उपयोग वैज्ञानिक, वाणिज्यिक एवं मल्टी प्रोग्रामिंग, मल्टी प्रोसेसिंग के कार्यों में होने लगा। चौथी पीढ़ी के कंप्यूटरों में हाई लेवल लैंग्वेज जैसे सी, जावा, पाइथन आदि का उपयोग किया जाता था। अगला है आपका पांचवी पीढ़ी, फिफ्थ जनरेशन। पांचवी पीढ़ी के कंप्यूटरों का विकास लगभग 1980 से वर्तमान समय तक माना जाता है। इसमें भी माइक्रो प्रोसेसर का उपयोग किया जाता है। इस जनरेशन के कंप्यूटरों के micro processor ultra large scale integration पर आधारित हैं। यानी कि दोस्तों, पांचवी पीढ़ी के कंप्यूटरों में भी माइक्रो प्रोसेसर का उपयोग होता है, लेकिन ये माइक्रो प्रोसेसर फोर्थ जनरेशन के कंप्यूटर में प्रयोग होने वाले माइक्रो प्रोसेसर से काफ़ी ज़्यादा एडवांस होते हैं। चौथी पीढ़ी में प्रयोग होने वाले micro processor V L S I यानी वेरी लार्ज स्केल इंटीग्रेशन पर आधारित होते हैं, जबकि जो आपके पांचवी पीढ़ी के कंप्यूटर होते हैं ये यू एल एस आई यानी एक्स्ट्रा लार्ज स्केल इंटीग्रेशन पर आधारित होते हैं। चौथी पीढ़ी की तुलना में पांचवी पीढ़ी के कंप्यूटर काफ़ी ज़्यादा एडवांस और फास्ट होते हैं। पांचवी पीढ़ी के कंप्यूटरों में हाई लेवल लैंग्वेज का उपयोग किया जाता है, जैसे C, C plus plus, Java, Python आदि। अगला टॉपिक है हमारा कंप्यूटर की विशेषताएं, कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ कंप्यूटर। तो चलिए दोस्तों, एक एक करके हम कंप्यूटर की विशेषताओं के बारे में जानते हैं। पहला है आपका स्पीड यानी गति। कंप्यूटर की गति बहुत अधिक होती है, यह एक सेकंड में लाखों गणनाओं को कर सकता है। दूसरा है आपका एक्यूरेसी, शुद्धता। कंप्यूटर बिना त्रुटि किए सही सही गणनाओं को कर सकता है, बस इतना ध्यान रहे कि यूजर द्वारा कोई गलत इनपुट ना किया गया हो। तीसरा है आपका डिलीगेंस, निरंतरता। कंप्यूटर बिना रुके बिना थके किसी कार्य को कर सकता है। नेक्स्ट है आपका स्टोरेज कैपेसिटी, भंडारण क्षमता। कंप्यूटर बड़ी मात्रा में डेटा को एक लंबे समय तक स्टोर कर सकता है।
नेक्स्ट है आपका मल्टीटास्किंग। कंप्यूटर एक ही समय में कई कार्य को कर सकता है, जैसे डॉक्यूमेंट बनाना, म्यूजिक सुनना, पेज को प्रिंट करना आदि। नेक्स्ट है आपका सीक्रेसी, गोपनीयता। कंप्यूटर में हम पासवर्ड के द्वारा किसी भी फाइल या फोल्डर को सुरक्षित कर सकते हैं। नेक्स्ट है आपका ऑटोमेशन, स्वचालित। कंप्यूटर एक स्वचालित मशीन है। इसमें गणना के दौरान यूज़र द्वारा कोई हस्तक्षेप नहीं होता है, जबकि इनपुट और इंस्ट्रक्शन यूज़र द्वारा ही दिए जाते हैं। तो ये हैं दोस्तों आपके कंप्यूटर की कुछ विशेषताएं। आगे नेक्स्ट हम देखते हैं कंप्यूटर के अनुप्रयोग, एप्लीकेशन ऑफ कंप्यूटर, कंप्यूटर के अनुप्रयोग। तो चलिए दोस्तों हम कंप्यूटर के कुछ महत्वपूर्ण अनुप्रयोगों के बारे में देखते हैं। पहला है आपका एजुकेशन। दोस्तों आपको पता ही होगा कि आजकल एजुकेशन के क्षेत्र में कंप्यूटर का काफ़ी ज़्यादा उपयोग किया जा रहा है, जैसे ऑनलाइन क्लासेस आदि में कंप्यूटर का उपयोग होता है। सेकंड है आपका वर्ड प्रोसेसिंग। दोस्तों वर्ड प्रोसेसिंग में भी कंप्यूटर का उपयोग किया जाता है, जैसे आपका डॉक्यूमेंट बनाना, पीडीएफ तैयार करना, नोट्स क्रिएट करना आदि। नेक्स्ट है आपका बैंकिंग। बैंकिंग के क्षेत्रों में भी कंप्यूटर का उपयोग किया जाता है, जैसे ई बैंकिंग, एटीएम आदि में। नेक्स्ट है आपका हॉस्पिटल। हॉस्पिटल में भी कंप्यूटर का उपयोग होता है। अगला है आपका एयरलाइन। नेक्स्ट है रेलवे। दोस्तों रेलवे में भी टिकट बुकिंग आदि में कंप्यूटर का उपयोग किया जाता है। अगला है आपका कम्युनिकेशन। दोस्तों कंप्यूटर के द्वारा हम video calling, online chatting, email आदि को भेजकर कम्युनिकेशन एक दूसरे से कर सकते हैं। अगला है आपका साइंस एंड इंजीनियरिंग, विज्ञान एवं इंजीनियरिंग। विज्ञान एवं इंजीनियरिंग के क्षेत्र में भी कंप्यूटर का बहुत ज़्यादा उपयोग किया जा रहा है। दोस्तों उम्मीद करता हूँ यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो कृपया वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें।